सेकंड कुशन के गर हम बात करें तू किंग्डम क्लासिफिकेशन डज नौट डिस्टिंगिश बिट्वीन अब ये कुशन है तू किंग्डम क्लासिफिकेशन का तू किंग्डम क्लासिफिकेशन जो है ये दिया यहाँ पर लीनियस ने Lineus ने Two Kingdom Classification दिया Two Kingdom Classification और जो दो Kingdom हैं वो कौन-कौन से हैं Plante Plante and Animalia Plante and Animalia अब यहाँ पर जो Lineus ने Two Kingdom डिजाइन कर रहे हैं एक Kingdom है Plante और एक Kingdom है Animalia तो Plante Kingdom में किन Organism को रखा? दो तो Organism उस है Cell Wall ऐसे Organism जिनके पास क्या है? Cell Wall present और Animalia Kingdom के अंदर उन Organism को रखा जिनके पास क्या है? Cell Wall absent है तो यहाँ पर हम बात करें To Kingdom Classification की तो यहाँ पर Lineus ने किनको Distinguish नहीं किया अब यहां समझें जिसे कि हम बात करें सेलवोल प्रेजेंट प्लांटिक इंडम के अंदर तो प्लांटिक इंडम के अंदर इन्होंने क्या-क्या बेक्टिरिया को भी रखा यहां पर बेक्टिरिया के पास क्या होती है सेलवोल होती है यहाँ पर बैक्टिरिया की बात है साइनो बैक्टिरिया या ब्लू ग्रीन एल्गी ब्लू ग्रीन एल्गी इन्हें भी यहां रखा इसके अलावा यहां बात करें फंजाई को रखा फंजाई के पास भी क्या होती है सैलवोल होती है इसके अलाव मौसेस को यहां रखा मौसेस को यहां रखा और हम बात करें फर्न्स को यहां रखा साथ में जिम्नो स्पर्म जिम्नो स्पर्म एंड एंज्यो स्पर्म एंज्यो स्पर्म तो अगर हम यहां बात करें क्या डिस्टिंगिश नहीं कर पाए First option में बोला है Eukaryote, Aukaryote और Prokaryote को Distinguish नहीं किया उन्होंने Yes, जसे कि हम बात करें यहाँ पर Bacteria, Blue Green, Algae यह क्या है? Prokaryote है और इनको किस के साथ में रख दिया? Eukaryote के साथ में तो वो यहाँ पर क्या नहीं कर पाए? किनको Distinguish नहीं कर पाए? सेकंड में क्या बॉला है, unicellular and multicellular organism को distinguish नहीं कर पाई, यहां है, अगर हम बात करें यहांपर Pacteria Fungi की, यह क्या है है, यहांपर, unicellular क्या है यहांपर यह, unicellular single sehen? और यहांपर यह क्या है, multicellular, तो इनको वो distinguish नहीं कर पाई, यह भी सही हो गया फोटो सिंथेटिक ग्रीन एल्गी एंड नॉन फोटो सिंथेटिक फंजाई क्या किया यहां पर लीनियस ने जो फोटो सिंथेटिक ग्रीन एल्गी या फोटो सिंथेटिक जो प्लांस है उनको यहां पर फंजाई के साथ ही रखा हुआ है फंजाई भी इन्हीं के साथ असोश तो यहां पर इनको भी डिस्टिंगिश नहीं कर पाए तो जो टू किंडम क्लासिफिकेशन है उसके अंदर लीनियस ने ना यूकेरियोर्स ना प्रोकेरियोर्स को डिस्टिंगिश किया ना फोटो सिंथेटिक और नोन फोटो सिंथेटिक को डिस्टिंगिश किया तो यहां प झाल झाल